स्वागत है हमारे यूटूब चानल टार्गर विजितेंद में फ्रेंट्स जो बालोजी की हम लोग सिरेज पढ़ रहा हैं इसमें पार्ट सेकंड हमने कवर कर लिया था पार्ट सेकंड में हमने 90 क्वेस्टन तक कवर किया जैसा कि प्रतेक पार्ट में 45 क्वेस्टन आप सभी को प्रवाइड किये जाते हैं और ऐसे क्वेस्टन होतने हैं फ्रेंट्स की जो UPPSC या आयोग के किसी भी विसेज परिच्छाओं में आयोगी प्रस्टन हैं और इस वज़े से प्रतेक परिच्छाओं के दिरिश्ट से ये सारे क्वेस्टन आपके लिए बहुत मैदपूर हैं और आप इसको जरूर पढ़ें क्योंकि आप जान दें कि वैलोजी से हमेशा सारे एक्वेस्टन में कितने क्वेस्टन आते हैं तो प्लीज आप इसको इस वीडियो को एक बार जरूर देखें अगर आपको एक बार में नहीं समझवा आता है तो दुबारा देखें आप लेज़ पार मानो शरीर में यूरिया संसलेशन कहां पर होता है यह लीवर में होता है यह यकृत में होता है इसका कर्यक्त आप सरीर होज़ा एक लिवर में होजाएगा फ्रेंट्स लीवर में नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट ये फ्रेंट्स यक्रित जिसे आप लीवर कहते हैं, ये मानो शरीर की सबसे बड़ी गरंती है। कौन-कौन से दो खनिजों का उप्योग होता है इसमें friends इसमें यानि sodium तथा potassium की जरूरत होती है इस उज़े इसका correct answer option D हो जाएगा sodium तथा potassium question number 99 लिनिम लिखित कत्नों पर विचार किजिए कि सोते समय तीवर प्रकास अमानचनिय होता ये सही है कारण इसका दिया गया है तीवर प्रकास में सरीर में मेलाटोनिन का उत्पादन अधिक होता है friends C ये गलत है यानि ये सही है R गलत है तो A सही तथा R गलत किसमें हो जाएगा option C में इस उज़े friends का option C यानि correct answer हो जाएगा next question है friends की अंता श्रावी गंतियां ये हर्मों से question एक ना एक आता ही आता है तो friends का question है कि मानो सरीर में निमलिखित में से कौन सी ग्रंती अंताS श्रावी ये वंवववववववववववववववववववववववव्ववववव तो अगनाश्य जो होता है फ्रेंट्स अगनाश्य यह दोनों प्रकार का यह अंताश्रावी भी होता है और बैश्रावी भी गरंत होता है नेक्स जे फ्रेंट्स आयोडीन युक्त हार्मोन है तो आयोडीन युक्त हार्मोन कौन सा है फ्रेंट्स थायराक्षिन हार्मोन क्या ह इसके बाद कौन सा हर्मोन का उत्पादन बंद हो जाता है इस्ट्रोजन होता है एस्ट्रोजन का उत्पादन यानि क्या हो जाता है बंद हो जाता है option C, इसका character answer होगा next question है friends, कि निमलिखित में इसे कौन सा पादफ हार्मोन है, तो friends में cytokonin, जो है पादफ हार्मोन है बाकी सभी, यानि कि जियो हार्मोन है, जैविक हार्मोन है बाकी ये पादफ हार्मोन है cytokinin, next question है friends कि मानो सरीर में सबसे चोटी ग्रंत ही कौन सी है, तो friends मानो सरीर में सबसे बड़ी ग्रंत ही अभी हमने बताया एक्रित होती है, और सबसे चोटी ग्रंत ही अगर पूछे तो pituitry gland जो होती है यानि कि ये सबसे चोटी ग्रंत ही मानी जाती है next question है friends कि निमलिखित में से पादप हार्मोन मुक्यता फल परिपकता के लिए उत्तर दाई हुए तो friends, एथलीन, यानि कि जब हम फल पकाना होता है तो हम उसमें एथलीन का प्रियोग करते हैं इस उज़े से एथलीन उसके लिए उत्तर दाई होती है next question है friends कि निम में से तो enzymes मूलता क्या होते हैं friends enzyme मूलता प्रोटीन होते हैं आपसन भी इसका correct answer हो जाएगा next question दिया गया है friends सूची first को second से सुमेलित करना है सूचीयों की नीचे दिया गया है कुछ से सही उत्तर का मिलान करना है तो इसमें क्या हो जाएगा friend जो progesteron है progesteron यह किस से हो जाएगा friend यानि की progesteron यानि की एक तो थायराक्सी ने जो thyroid gland से होती है insulin जो friends यह अग्याशे से होती है और जो इसमें दिया गया है friend testosterone यह यानि की अंडाशे पुरुस आर्मोंस होता है और progesteron यानि की friends क्या होता है गरवाच में महिला संबंदित होता है तो इसमें क्या देख रहे हैं की आप यानि की 3, 4, 1, 2 तो 3, 4, 1, 2 आपको किस में दिखाई दे रहा है friends आपसवान A में दिखाई दे रहा है correct answer option A हो जाएगा 3, 4, 1, 2 next question है friends की निमलिखित में से कौन सा एक protein नहीं है तो इसमें कौन सा protein नहीं है इसमें आपका जो ये दिया गए है oxytocin ये क्या है एक protein नहीं है ये correct answer option C हो जाएगा next question है friends मा और सिसके बीच गले लगना या चुमना निम्न हर्मोनों में से किसके मोचन को प्रेडित करता है तो फ्रेंड किसके मोचन को प्रेडित करता है ये oxytocin के मोचन को प्रेडित करता है correct answer option D हो जाएगा निमलिखित में से निमलिखित कौन सा पदार्थ हर्मोन नहीं है पादाफ हार्मोन नहीं है तो इसमें कौन पादाफ हार्मोन नहीं है इंसुलिन क्या ही यह मानो हार्मोन है यह पादाफ हार्मोन नहीं है नेक्ट कि फेरो मौन सामानता उत्पन किया जाता है तो फेरो मौन सामानता उत्पन किसके द्वारा किया जाता है तो friends ये किया जाता है कीटों के द्वारा option D's का क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा कीटों के द्वारा next question friends गाय और भैस के थनों में दूद उतारने के लिए किस हार्मोन की सुनी लगा जाती है तो गाय और भैस में जब दूद नहीं आता है दूद उतारने के लिए ऑक्सी टोशीन हार्मोन की इंजेक्शन लगा जाता है next question है friends की insulin होता है insulin क्या होता है insulin एक प्रकार का protein होता है जैसे पहले ही बताया कि जितने भी हार्मोन होते हैं सभी क्या होते हैं protein होते है इस जिसका correct answer option C हो जाएगा next question है friends की पाचन तंतर से digestive system से related questions है इसमें का आगया है कि अग्नाशे को पाचक रसकी पाधन के लिए उत्तीजित करने वाला हर्मोन निम्ड में से कौन सा है तो friends ये कौन सा हर्मोन है tryption है आपसन भी इसका correct answer हो जाएगा tryption next question है friends की मानो सरीर में पाचन का अधिकांस भाग किस अंग में संबन होता है तो friends जो पाचन क्रिया होती है मानो सरीर में इसका अधिकांस भाग जो होता है ये छोटी आत में ही हो जाता है इस वज़े स्यर की small intestine में correct answer option C हो जाएगा next question है friends पित्रस विसयक निमनिखित कत्मों में से कौन सा सत्य है तो friends में कहा गया कि ये पित्ता से में संसलेसित होता है तो ये गलत है इसमें उपस्तित लवण वसा का पाचिकरन करते हैं तो हाँ ये करते हैं यानि option B friends का क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा यानि इसमें उपस्तित लवण जो होता है वो वसा का यानि क्या करता है पाचिकरन करता है option B correct answer हो जाएगा next question है friends कि सरीर में अतरिक्त glucose glycosin में परिवर्तित होकर भंडार रहता है तो ये भंडार कहां पर होता है glucose जो glycosin के रूप में बॉड़ी में यानि यक्रित में यानि लीवर में होता है so just correct answer option B हो जाएगा next question है friends की प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम है तो friends प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है tryption एंजाइम जो ही ये प्रोटीनों के पाचन में सहायक होता है option C correct answer हो जाएगा next question है friends पितासे में उपस्थित पत्थर निमलखित में से किसका पाचान प्रभावित करता है तो ये पहले बता चुके हैं यानि किसका करता है friends वसा का यानि कि प्रभावित करता है correct answer option B हो जाएगा next question दिया गया है friends नीचे दो कथन दिये गये है मानो सरीर सेललोज के पाचन में असच्छम है और फिर इसका कारण है कि मानो सरीर में श्ठार्च अब गटक एंजाइम डाइस्टेस विद्मान रहता है तो यानि कि ये कौन सा इसका सही हो जाएगा तो इसमें का आ गया निमलखित में से कौन सा मानो मुर्दे मानो गुर्दे का सामानेकार नहीं यानि कि जो human kidney होता है इसका यानि कि normal work कौन सा इसमें नहीं है तो friends में आफ़सन भी यानि कि क्या है कि रक्त में सरकरा की मातरा का नियंतरन यानि kidney का काम यह नहीं होता है क्यों यानि कि हमारे body में क्या करे यानि कि सरकरा का नियंतरन करे इसका रक्त का कारे क्या है जल की मातरा का नियंतरन करना यूरिया को चान कर बाहर करना और कई हर्मोनों का सरवन करना हमारे kidney का काम होता है यानि सरकरा का नियंतरन इसका कारे नहीं होता है option B इसका correct answer हो जाएगा next question है friends वरिक वाले विक्तियों के लिए अपोवान जिसे dialysis कहते हैं क्या उपयोग किया जाता है इसमें नहीत प्रक्रम है तो इसमें कौन सा प्रक्रम यानि इसमें होता है प्राश्रन होता है option B इसमें correct answer हो जाएगा next question है friends की वरिक से मूत्र की मातरा का निस्तारन नियंतरित करता है तो कौन सा प्रक्रम यानि कि इसका नियंतरित करता है तो यह होता है ADS द्वारा नियंतरित किया जाता है option D का correct answer हो जाएगा next question है friends कि यूरिया किसके द्वारा रख्ट से प्रथक किया जाता है तो इसका जो correct answer हो जाएगा क्योंकि पहले बता चुके हैं kidney के द्वारा होता है option D का correct answer हो जाए गुर्दा next question है friends कि यदि मूत्र में albuni मारा है तो ऐसे व्यक्ति के निम्न में से किस एक अंके फेर हो जाने से पीडित होने की सम्भावना होती है तो जब मनुष्य का kidney खराब हो जाता है friends तब यानि albuni मिन जो तक होता है वो उसके मूत्र में मनुष्य के मूत्र में आने लगता है तो यूरिया है correct answer option D हो जाएगा YouTube ॉरिया next question स्वतंत अंतर से है तो PG स्वतंत में जो ओर जा उतपादीत होतीय किस रूप में होती वो ATP के रूप में होती है, correct answer option B हो जाएगा friends, ATP के रूप में, next question है friends, स्वस्षन प्रक्रिया विधि में निमलिखित में से किस गैस की सांदरता प्रस्वस्षनित तथा उच्छसित वायू में परिवर्तित रहती है, तो इसका क्या हो जाएगा, यह nitrogen होता है friends, यानि N2, इसका correct answer option यह हो जाएगा, next question है friends, की हवा में तैरते हुए स्वस्षनिये, सूच मकडों का आकार होता है, तो friends, यह 5 micron से कम होता है, तो option D का correct answer हो जाएगा, 5 micron से कम, next question friends, की सरीर के किस भाग में, पित का निर्माड होता है, तो friends, यकरित जो मनुस्षिका लीवर होता है, उसमें प या सरीर में सारा रक्त किड्नी के माध्यम से गुजरता है, या सरीर में सारा रक्त किड्नी के माध्यम से सुध होता है, तो यह सही है कि सरीर में जो सारा रक्त होता है, कोई जरू नहीं कि किड्नी के माध्यम से गुजरे, लेकिन सुध जो होता है, वो किड्नी के माध्यम स से होता है इस वज़े इसका करेक्ट एंसर ऑप्शन सी हो जाएगा तो आई हो फ्रेंड्स की आप सभी को ये पार्ट बहुत अच्छा लगा होगा अगर आप सभी को अच्छा लगे तो जिन फ्रेंड्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पहले सब्सक्राइब कर लें लाइक करना न भूलें कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो को कैसा लगता है अपने दोस्तों को अधीक से अधीक से ये करें और बिल वाली आइकन को प्रेश करना न भूल दें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तक तक के लिए आप इसका आध्यान करिये अच्छे से, जैन फ्रेंट्स, जै भारत.